दोस्ते दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से Tech DIY चैनल पे आज हम आपको Spring Boot, Time Leaf, Web Flux और MongoDB मिलाके एक प्रोजेक्ट बना के दिखाएंगे इस प्रोजेक्ट में हम Add Movie, Movies का Crud Operations है जिसमें की Movie को Create करना, उसकी Rating दिखाना, Delete करना, Edit करना है इसके लिए हमने Refer किया है M.K.Yong की साइट को और Belding की साइट को जो साइट है इनके Links आपको Description सेक्शन में मिल जाएंगे और यह बहुत ही Famous साइट है Java के लिए तो प्रोजेक्ट का नाम होगा Reactive Time Mongo, JAR लेंगे हम और Packaging JAR Java 8 में करेंगे Dependencies में हम सारी Reactive वाली Dependencies लेंगे जो की Reactive MongoDB, Reactive Web और Lombok and Time Leaf होगी अभी हम इंपोर्ट कर रहे हैं प्रोजेक्ट को Idea में, Maven है तो अभी आपको Maven जो Dependencies आई है वो अभी हम देखेंगे यह POM.XML है हमारा और इसमें हम देख सकते हैं Reactive Related सारी Libraries यहां पर एड़ हुई है जो हमने Spring Initializer से Add की थी अब हम चलेंगे Packages बनाएंगे Usually हम लोग Package Structure हमारा यह रहता है Config बनता है Config के साथ Controller, Model, Repository, Service यह हमारा Normally Package Structure रहता है अभी हम Config Class के अंदर MongoDB Configuration लिखेंगे, MongoDB Configuration हमको इसलिए लिखना पड़ रहा है क्योंकि हम एक Specific Database के अंदर Save करना चाहते हैं अपने Movie Records को तो इसलिए हम यह बना रहे हैं हमको Enable Reactive Mongo Repositories यह Annotation Add करना पड़ेगा और इसमें हमको बताना पड़ेगा कि हमारी repository कहां बनेगी तो हमारी repository पैकेज के अंदर बनेगी और Mongo Configuration Reactive Mongo Configuration बनाने के लिए हमको Extend करना पड़ेगा Abstract Reactive Mongo Configuration को जहां पर हमको Port और Database Name वगरा यह सब हमको देना पड़ेगा और जो Abstract Class हमने Extend की है इसके अंदर Get Database Name method रहता है method hook रहता है वह हमको यहां देना पड़ेगा और Port जैसा कि MongoDB का Port होता है 27017 DB Name हम PostDB देंगे और यहां पर Configuration में हमको इसके साथ सा Template भी बनाना पड़ेगा तो वह हम यहां बना रहे है Reactive Mongo Client हमको बनाना पड़ेगा यह Client और Database Name हमको जब हम Factory बनाएंगे उस टाइम पर हमको यह चीज़े पास करनी पड़ेगी इसके अंदर आप देख सकते हैं नेम और Mongo Client हमको वहां पर पास करना पड़ेगा Mongo Client.Create करने पर एक्चुली जो ड्राइवर नेम और जो कॉन्फिग्रेशन रहती थी ड्राइवर नेम अगरेगी वह सारी कॉन्फिग्रेशन स्प्रिंग करता है हमारे लिए अभी हम वैबफलक्स कॉन्फिग्रर बना रहे हैं जैसा कि आपको पता है वैबफलक्स में इनेबल वैबफलक्स हमको करना पड़ता है अनोटेशन और यह वैबफलक्स कॉन्फिग्रर को इंप्लिमेंट करता है अगर हम वैबफलक्स प्रोजेक्ट बना रहे हैं तो हमें यह ध्यान रखना पड़ेगा कि सारी dependencies हमको reactive वाली या flux वाली ही लेनी पड़ेगी जैसा कि इस project में हम कर रहे हैं क्योंकि हमारा flux project है वेb flux project है तो इसलिए हमको mongo reactive db लेना पड़ा था time leaf भी वही है और सारी dependencies वही है यहां पर movie जो कि हमारा object हो जिसमें सेव करेंगे वह object रहेगा तो इसके लिए हमको movie model हम बना रहे हैं यहां पर long id बनाएंगे mongo db का collection का नाम है movie तो वह हमने यहां बनाया getter setters के लिए लॉंबो का annotation set किया और अब हम उसके बाद हमने configuration कर लिया controller अब controller बनाएंगे model बनाएंगे controller के अंदर जैसा कि हमको पता है हमको हमारी सारे जो create update delete and search वाले operations वहां पर read वाले operations यहां पर बनाने पड़ेंगे so default हमारा यह है कि जब हमारा page load होगा जब हमारी application start होगी तो home page जो होगा उस पर हम सारे जितनी भी movies database में है वो fetch करके यह शो करेंगे अगर यहां पर rest template नहीं होता मतलब यह rest API नहीं है यह अभी currently अगर rest API होता तो हमको यह iReactive data drive context variable है इसका use नहीं करना पड़ता हम सीधे-सीधे mono flux को यहां पर लेके return कर देते बड़ क्योंकि यह time leaf में है तो उस context में यह wrapper class हमको करना पड़ेगा यह wrapper class use करेंगे हम और model object बनाएंगे parameter में और उस में हम अपना यह pass कर देंगे जो data हमारा fetch हो रहा है database से data variable context में उसको हम यहां pass कर देंगे model में और return कर देंगे एक template का नाम अब जो ध्यान देने वाली बात यह है कि जब हम time leaf add करते हैं अपने dependencies में pom.xml या gradle में तो उस case में by default IDE जैसे idea है या intelligence अगरा यह लोग templates resources folder के अंदर templates करके folder बनाते हैं और जितने भी हमारे HTML files हैं वो उसी template के अंदर जाके बननी चाहिए तो यह time leaf उसको वहां से read करके और render कर देगा ठीक है तो अभी हम अपने endpoints लिख रहे है slash वाला endpoints हमने लिख दिया default वाला home screen वाला अभी हम edit का endpoints लिख रहे हैं basically यहां पर यह कर रहा है कि add slash edit या slash edit slash id अगर दोनों ही case में यह page load करेगा अगर slash edit है only that means it's a new कि हमने एक नया नई movie की detail डालने वाले हैं और अगर edit slash id है तो इसका मतलब database से movie fetch करके और उसकी details को हम update करने वाले हैं तो वही यह page उसी तरह से load होगा जैसा कि आपको पता Spring MVC में model बनता था तो यहां पे भी model object है उस model object के अंदर हम अपना जो object है movie वो pass कर रहे हैं और return कर रहे हैं जो हमारा HTML template है उसका नाम हम यहां पे return कर रहे हैं तो दो templates हमको बनने पड़ेंगे एक all movies और add movies और दोनों ही template जो है वो हमारे slash resources slash templates के अंदर होने चाहिए ठीक है अभी हमने copy किया है previous वाला जो endpoint था function था उसको copy किया है दूसरा function बना है delete के लिए इसको भी हम delete mapping में करेंगे ideally हमको delete mapping में करना चाहिए हम देखते हैं इसको आगे जाके update करेंगे और दूसरी चीज़ flux के अंदर create और delete के जो operations रहते हैं इनमें हमको flux में subscribe करना पड़ता है dot subscribe करने पर वो actually asynchronous operation initiate होता है मलब वो शुरू होता है वहां से और यहां पर जब हम return में string के नाम में अगर redirect or dot slash दे देते हैं तो यह बता रहा है कि यह operation करने के बाद आपको redirect होना है home page पे home page का URL था slash तो वो हमने किया और how to do with how to do in java एक बहुत अच्छी साइट है तो उसको भी हम यहां refer कर रहे हैं और उस साइट से हम template वगएरा ले रहे हैं तो वहां वहीं इस साइट का भी link हमको description section में हम लोग आपको दे देंगे तो आप वहां से इसका use कर सकते हैं और यहां पर अभी हम template बना रहे हैं तो यह जो template है all movies template है यहां पर हम एक list की form में सारी movies को एक list में दिखाएंगे और movies के जो जैसे हमने देखा था movie जो model class है अपनी उसके अंदर हमने attributes रखे थे या उसके fields थे id, name and उसका score यह एक IMDB एक बहुत famous rating वाली site है कुछ कुछ उस तरह का implementation ट्राय कर रहे हैं यहां पर तो यहां पर movie का नाम रहेगा और rating रहेगी कि 10 में से उसको कितने star मिले हैं तो वही हम यहां बनाने कोश्च कर रहे हैं तो यहां पर हमने add movie करके section जोड़ा है और slash edit जो हमारा href यहां add किया है वह slash edit को point कर रहा है slash edit है वह अपने को slash edit वाला जो path था controller के अंदर उस particular method को यह invoke करेगा और अगर आपको याद हो तो हमने एक condition डाली है वहां पर कि अगर id पास कर रहे है slash edit के अंदर तो उस case में यह हो जाएगा update करने के लिए और अगर id पास नहीं कर रहे हैं तो यह नया create करने के लिए हो जाएगा same page तो वही हम यहां कर रहे हैं तो हम यहां पर basically जो हमने copy किया है वहां how to do in java से उसको हम अपने हिसाब से उस page को modify कर रहे हैं तो आप भी refer कर सकते हैं in sites को और यहां पर जैसा कि आप देख सकते हैं get mapping so template हमको बनाना पड़ा है template folder ideally यह folder बनना चाहिए था जब भी हम import करते हैं project को तो उस time पर पॉम के हिसाब से पॉम में time leaf था तो यह template templates folder folder resources के अंदर बनना चाहिए था I don't know कि यह क्यों नहीं बना है चलिए देखते हैं हमने इसे manually बनाया और अपने जो html template pages हैं वो हम उसमे folder में move करेंगे और यहां पर id बगेरा यह सारे जो time leaf के इस तरह से हम time leaf में अपने objects को html में pass करा सकते हैं तो वह हम यहां कर रहे हैं तो वह चीज़ हम यहां add कर रहे हैं और add करके अपने html page को उसे साब से customize कर रहे हैं यह हो गया add movie page और इसी तरह से हम all movies का page भी बना देंगे यहां पर ध्यान देने वाली बात है कि जो action है इसका form action है यह form है form का action है slash create तो actual में जो saving वाला part है जहां पर हम यहां से data read करके जब submit पर click होगा तो create method कॉल होगा और वहां पर हमको movie object मिल जाएगा जो हम यहां पर बना रहे है HTML template में जो हमने movie object बना है वहां पर मिल जाएगा और उसको हम आगे read करके database में save कर लेंगे तो यहां पर हम कर रहे हैं यही part यही काम अब देख सकते हैं कि यहां पर हमने pass किया है सारे id values और यह सब text field से हमको मिल जाएंगे HTML input type text जो है उसके थरूँ यहां पर read कर लेंगे और सारी binding यहां पर की हुई है अभी server start करते हैं और देखते हैं क्या होता है हमारा server start हो गया है एक बार hit करके देखते हैं बट white label error page आ रहा है देखते हैं क्या problem है कि यह कह रहा है कि get slash mapping जो है proper नहीं हुई है हमने जो दूसरी sites में जाके देखा तो हमको यह पता चला कि क्योंकि हमने manually create किया था resources के अंदर template folder तो वह template की जगे templates होना चाहिए था वह change हमने कर दिया है अभी restart करके देखते हैं server को यह problem आई थी हमको जब हमने यह project बनाया था तो server restart करके देखते हैं अभी problem आ रही है अभी देखते हैं क्या issue आया है तो हमने थोड़ा और search किया इसको तो हमको यह stack overflow में यह link मिला और spring docs के अंदर भी हमने check किया basically जब हम time leaf use कर रहे होते हैं तो add enable web flux जो annotation हमने add कि अंदर उसकी ज़रत नहीं पड़ती है क्योंकि वह time leaf वाली configuration को override कर देता है और इसी वज़े से यह कुछ problems हमको face हो रही थी तो इस stack overflow का जो link है यह भी हम आपको description section में दे देंगे तो आप वहां से इसको देख सकते हैं यहां पर अब हमारा page लोड हुआ है movie का नाम हम दे रहें यहां पर जैसे हम कुछ English movies avenger and game वगर दे रहें score हमने दिया 9 और यहां पर सड़क 2 ती है हमने पिछले साल की सबसे घटिया picture उसका rating दिया है हमने 0.000 सेव किया database में चेक करते हैं कि database में values जा रही हैं और सब ठीक लग रहा है अभी तक तो अभी इसको edit करके देखते हैं delete करके देखेंगे edit करके देखेंगे चारों crud operations हम यहां से करके देखेंगे अभी edit कर रहे हैं हम तीन नंबर id पे tinat movie डाल रहे हैं tinat बहुत अच्छी picture थी hollywood की last year की हमारे ताना जी की picture id number 4 पे हम डाल रहे हैं obviously इसकी rating तो हम 10 ही देंगे तो उसी हिसाब से हम avenger की rating भी readjust करते हैं 9 की जगे 9.5 देते है सड़क 2 ठीक नहीं लग रही है तो हम कोशिश करेंगे उसको इस लिस से हटाने की तो देखते हैं उसको हटाते हैं हम delete पे क्लिक किया movie हट गई यहां से और इस तरह से हमारा project almost complete होना है सारे functionalities हम चेक कर रहे हैं एक एक बार करके या हमारे चैनल को like, share, subscribe कीजिए Tech DIY को यह भी हमने एक movie का नाम दे दिया है rating दी है 10, yes at least 10 subscribers तो चाहिए इस वीडियो पर देखते हैं आगे क्या होता है so यह और एक अच्छा link है building.com यह आप follow कर सकते हैं mongodb क्योंकि एक document db है और वहां पर हम unique ids generate नहीं कर सकते तो directly उसका annotation कोई available नहीं है अगर हम data jpa use कर रहे होते तो add generated value करके हम generate कर सकते थे पर क्योंकि यह mongodb है तो यहां वह कैसे इसमें कैसे करना है तो वह इस link पर हम मिलेगा welding की link पर मिल जाएगा तो वह आपको description section में मिल जाएगा वह link और इसी के साथ धन्यवाद बने रहने के लिए और अगले वीडियो तक हिंदी में अगले वीडियो तक बाबाई टेक केर और लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें हमारे काम को तब तक के लिए जय हिंद धन्यवाद कि अप्सक्राइब करें अप्सक्राइब करें